हे एब्रीवन गुद मॉर्निंग दिजिस पॉलमी और वेलकम तो मैं चैनल भाइ फूकल जिंदेगी होप सो आप सब बहुत अच्छे हो तो आज इस सेकंड डे है दमन में हम लोगों का कल रात को हम लोग पहुंचे थे तो कल का वीडियो होप सो आप लोगों को अच्छा आलू का पराठा और ब्रैड ओमले तो ब्रैड ओमलेट आया है अलू का पराठा थोड़ा देर से आएगा तो बस हम लोग अभी चारो चाय पी रहे है दिखाते हैं आपको उन लोगों को यह मोनुजित सर और यहां पर दिखिए चाइब रैड ओमलेट आया है और इधर मे तो ब्रेगफस्ट करके हम लो impe qua निकलने का साइध स्कूर्टी के लिए बोलेंगे स्कूर्टी आये गा तो सकूर्टी लेके हम लोग थोड़ा सा सिटी एक्स्प्लोर करेंगे कहां क्या है हमें तो कुछ भी पता नहीं है तो थोड़ा घूमेंगे अच्छे से देखेंगे बीच बगरे में जाएंगे तो आज का दिन भी पूरा बहुत सारा प्लान है सब कुछ आपके साथ शेयर करूंगी सुबने रही हमारे साथ में ऑर्डर किया था पनीर का पराथा मैंने गल्ती से आलू पराथा बोला लेकिन यह खाने में बहुत टेस्टी एँ इस ओटेल का खाना ऑवडर बहुत अच्छा है पराथा पनीर से गंगर है मतलब ठूस ठूस के पनीर डाला है जब से आया हो बहुत अच्छा खाना खाना हुगा इस बाखी बाहर का पता नहीं पर इस होटल में हम लोग आप अपर आप अब हम साब रेड़ी होके निकल रहे हैं तो थोड़ा बीच वीच भूमेंगे और क्या करता है दिखाएंगे अप लोगों को और ये मेरा पूरा टीम हम लोगों ने और बस अभी निकलेंगे चलो चलते अभी ये दमन नानी दमन और मॉड़ा मोती दमन में बटा हुआ छोटा सा एक बहुत ही खूपसूरत शहर है इतना क्लीन इतना खूपसूरत शहर मैंने बहुत कम देखा है अभी हम लोग आये हैं मोती दमन फोर्ट के सामने और इसके सामने देखी एक तालाब जैसा बना हुआ है मैंनमेड है लेकिन इतना खूपसूरत है यह जगा और सामने है मोती दमन फोर्ट तो हम लोगों को अचानक से दिखा तो हम लोगों ने सोचा क्यों ना इसको एक्सप्रोड किया जाए और अभी हम लोग फोर्ट के अंदर जाएंगे और क्या क्या है वह अंदर जाके देखेंगे एक फोर्ट जैसा कुछ दिख रहा है तो वहां पर हम लोग बाहर खड़े हैं अंदर जाएंगे क्या है पता नहीं अभी जाने के बाद समझ में आएगा तो थोड़ा गूम रहा है इतना खूपसूरत शहर बहुत कम हम लोगों अभी रलाच करके रहा है इत्स अब बहुतिफल सिटी यह जगा पे ना हम लोगों ने बहुत फोटो वोटो खिजबाया बहुत सुन्दर है हाँ बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है हमारा क्या बता हूं यहार इच से बहुत प्लेइज आप बोल चकते हो बहुत अच्छा जगा है दमन आपको आना ही है बहुत अच्छा फोटो जा रहा है मैं कोशिश करूंगी शेयर करने के लिए आप लोगों के साथ तो बस अभी और आगे के तरफ जा रहे देखते हैं सामने क्या-क्या है और सब कुछ शेयर करती रहूंगी यह पूरा एक दिखिए अलग सा सिटी टाइप है और यह से के नीचे खड़े और मृदोल लिए देखिए बहुत सारा कोड्रिंग्स लेकर आया है बहुत गर्मी है पानी पीना है मैं उझे भी पानी पीना है पहले और यह पेड के नीचे हम लोग है अभी तो अभी हम लोग आये हैं इक जगा पे यहां पे यह दिखिए लिखा हुआ है ग्रुइन चार्च तो यह पहले चार्च था जो कि अभी नहीं है ग्रुइन हो चुका है तो चलिए लेट्स ही देखते हैं अंदर जाके कैसा क्या है यह पूरा चर्च कितना खुबसूरत होगा मैं हिमाजिन कर रही हूं सिर्फ लेकिन अभी तो सब रुइन हो चुका है कुछ भी अच्छे से नहीं है लेकिन फिर भी यह सब प्लेसेस में घूम के बड़ा अच्छा लगता है हमें कोई आइडिया भी नहीं था कि दमन में क्या क्या है क्या नहीं ऐसे ही आये थे और घूम घूम के एक्स्प्लोर कर रहे हैं बड़ा अच्छा लग रहा है सच में और फोटो इतना अच्छा रहा है ना क्या बताओ मैं आप लोगों को यहां पर देखिए यह जिसस क्राइस्ट का कुछ रखा हुआ है यह एक्च्छली चर्च तो रूइन हो गया तो लोगों ने शायद यहां पर फिर भी थोड़ा रखा है इतना सुंदर यह जोगह है मतलब बया नहीं हो रहा है यह एक्चली कॉलोनियन रूल में उन्होंने जो एक फोड बनाया था जिसको किला बोलते हैं किला के अंदर ही उन्होंने सब कंस्रक्शन किया है गवर्मेंट ऑफिसेस बैठने का जगह कम्यूनिटी हॉल इधर देखिए राइट सेड में कूट भी है तो पूरा एक वेल ऑर्गेनाइस्ट जो बोलते है ना टाउंशिप वो बनाया हुआ है अधर आप लोगों को आना जरूर चाहिए मेंस मत करिए और यह जो जगह है य इस तरफ से इस तरफ आने के साथ यहां पर है फोर्ट खतम हो जाएगा और उसके आगे भी कुछ है शायद हम लोग अभी उस तरफ जाएंगे फोर्ट से निकल के रिवर साइट में यहां पर आई लव दमन करके लिखा हुआ है लोग शाम में आके यहां पर फोटो खिचवाते हैं तो हम लोग यह जगह को देखके फिर से निकल जा रहे है होटल की तरफ जा रहे है अभी और यहां पर देखिए जो फोर्ट के साइट सैट से रोड गया है कितना खूबसूरत है ये रोड तो आप ये व्यू इंजॉय कीजिए कि अब ये जाए है ये जाए है ये है ये है ये देव का बीच चाहिए जाए है कि अब ही आये है जहां पर ये है देव का बीच बहुत ही फेमाज बीच है दवन का फूपसूरत में क्या बताओ आप लोगों को दिखाती हूं मैं आपको हम लोग तो मैस्मेलाइज हो गया है कि अब्रीवन कुछ देर पहले घर आचुके है आने के बाद मैंने ड्रेस बस चेंज कर लिया अभी कुछ देर रेस्ट करूंगी उसके बाद नेक्स्ट क्या-क्या प्लान होता है वो सब देखेंगे तो चलिए इस ब्लॉग को मैं दो पार्ट में दूंगी अभी फिर कुछ देर बाद से विनिंग का पूरा ब्लॉग और एक ब्लॉग में आएगा तो इस ब्लॉग को यही तक रखती हूं होप सो यह व्लॉग अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना शेयर करना चैनल को सब्सक्राइब करना मिलती हूं फिर आपके साथ एक नया व्लॉग में तब तक के लिए अच्छे से रहिए खुश रहिए एंड देखते रहिए बाइफोक्डव जुन्दिग्ट